सम्मानित और प्रिये शुरूताओ जो हमसे बड़े हैं वो हमारे सम्मानित हैं जो छोटे हैं वो प्रिये हैं आज कोरोमा के इस भय भी करने वाले वातावनण में अशोग जैनती और अमबेटकर जैनती के बाद अब बुद्ध जैनती आई है इसे कैसे मनाना है क्या सावधानिय बरतनी है कि इन चीजों को ध्यान रखना है इन सब चीजों के बारे में बताएंगे कई हमारे मित्र पुरुष्ण कर सकते हैं ये धार्मिक विशेपर एक उपासक इन बातों को कैसे कह सकता है वो धर्म ऐसी कोई मर्यादा नहीं है कोई बंदिश नहीं है आज हम आपके आने से पहले इस देश के बहुत गतिशील भिकू प्रग्यावाल भिकू कभी भी चैन से ना बैटने वाले और हर समय धर्म के परचार में लगे रहने वाले भिकूं से हमने चर्चाएं की कि बंते पूजे पूजे बंते चंदीमा जा सारनात में वीकू ट्रेनिंग सेंटर चला रहे हैं उनसे भी हमने चर्चा की और उनसे मालग दर्शन प्राप्त करके हम आपके सामने आये हैं उनकी अनुमती प्राप्त करके आपके सामने आये हैं और ये बताने आये हैं कि आज के दिन का महत्व बताएंगे फिर उसके बाद इस लॉक्डाउन के समय में बुद्ध पूर्णिमा का आये जो उनकिस परकास के किया जाना चाहिए उस पर विशेश परकास दाने की देख समब आखाता है इस कि पूर्णिमा को अख्थर कहा जाता है त्रीविद्वपामणि पूरिण मा ओ तिरीविद्वद्गत पामणि तिरीविद्ध क्या होता है? तिरी विद्व्र का मतल्ब तीहेरी, तीन परत वाली जैसे ये रुमाल की एक परत हो गई और ये रुमाल की तीन सीपरत हो गई तो ये तिरी विध रुमाल हो गया तीन फोल्ड वाला तो ऐसे ही ये जो बुत्व पुर्णिमा है इसके भी तीन चरण है कैसे हैं तीन चरण तीन परकार से पवित्र क्यों है आज के दिन सिधार्थ के रूप में बुद्ध का जनम हुआ आज के दिन उनको ग्यान लाब हुआ आज के दिन उनको महा परिनिर्वान प्राप्त हुआ यह तीन महत पूर्ण गटनाएं उनके जीवन की उनके जनम से लेकर उनके महा परिनिर्वान तक की जो जीवन यात्रा है वो इन तीन जैन्तियों में समाई हुई है आज अब एक एक दिन पर हम महत्र डालते हैं बड़ा उविलक्षन जनम से धार्थ का जब उनकी माताजी को गर्बधारन हुआ तो सुद्धोधन की आयू 49 वर्ष की थी बहुत दिनों तक उप्चार किया बड़े जतन किये के कोई राजकुमार पैदा हो अंत तहा गुननचास वर्ष की उमर में शुद्धोधन के घर में वालक सिधार्थ का जनम हुआ जनम से पहले जैसे की परिपाटी थी उस समय और आज भी उस परिपाटी के कुछ लक्षन समाद में आज भी विद्धमान है कि जब विवा के पश्चात पुत्री को गर्बधारन होता है तो पहली पुरसूती पहली डिलीवरी मा के घर जाकर कराते हैं क्योंकि उस समय बहुत ज़्यादा साथधानी की जरुरत होती है देख भाल की जरुरत होती है और ऐसा माना जाता है कि मा से अधिक चिंता मा से अधिक सेवा ऐसी घड़ी में कोई दूसा कर नहीं सकता मा सबसे बड़ी नर्स के रूप में बेटी की सेवा करती है इसलिए उस पुत्री को अपने मैके वाले बुला लेती है अपने यहां जब माता महा माया का गर्व परी पकु हुआ तो उन्होंने महाराज सुद्धोधन से कहा कि अब मैं अपने घर जाना चाहती हूं महाराज अशुद्धोधन ने तुरंथ उनका प्रस्ताव सुविकार किया उनके लिए पालकी सजाई गई मात्या मात्या सैनिक तियार किये गए अंग्रक्षक तियार किये गए और उनकी जो बहन थी पर्जापती गोत्मी उनको भी तियार किया गया कि आप जाए और ये जो रोहनी नदी के पार में देव दहा देव दहा कहते हैं सरोबर को और देव कहते हैं विद्वान पुरुष चरितरवान पुरुष तो वो चरितरवानों की नगरी थी इसलिए वो देव दहा कहलाती थी उन्होंने का जाओ इसके माता पिता से इसकी भेंट करा लाओ और वहें पुरुषूती जब होगी तो यह आ सामेर लुंबी नी का देखी इनके सिविचित्र सजिंव सिद्धार्थ जीवन का एवे जो लुंबणी हो इना यह बफर स्टेट का मतलब यह हुआ कियो उस पर ना तो देवदह का अधिकार था और कपिव वस्तू का अधिकार था वो किसी भी अधिकार से किसी के भी अधिन नहीं थी स्वतंत्र टेरिटेरी थे जब मा माया की पाल की वहां से गुजरी और लुम्बनी वन की छटा देखी तो देखती ही रह गई पक्षियों की सुरिली चहचाहाट ने उनका मन मोह लिया हवा के ठंडे ठंडे जोके उनको ठग लिया और जो वहां का लेंडिस्ट के पिंग थी जो दृष्य था जो नजारा था वो फूर्णों से लदे हुए वरुक्ष वरुक्ष और वल्लरियां उनको अपनी और आकर्षित कर रही थी महाँ बाया ने कहा अपनी दासियों से कहा कि मैं इस उद्यान में जाओंगी उन्होंने का ओके रॉय चलो हम भी चलते हैं सब गए एक वुरुक्ष के नीचे शान वुरुक्ष के नीचे उन्हें लगा कि अब मेरा गर्व का उत्थान होने वाला है कोई पीड़ा नहीं हुई एक हवा का ज्होंका आया पेड़ की टैनी नीचे को आई उन्होंने वह टैनी पकड़ ली उसको पकड़े-पकड़े ही खड़े-खड़े ही उन्होंने एक बालक को जनम दिया जिसको बाद में सिधात का आ गया सिधात किसलिए का आ गया कि उनकी सारी मनों कामना पूरी हो गई सारे अर्थ सिद्ध हो गए क्योंकि बहुत दिनों तक विवा के पस्चात विवा के पस्चात उनको संतान प्राप्त नहीं हुई थी ये उनके जनम की इस्थिति है और जो उनको बुद्धत लाग हुआ 29 वर्ष के आयों में ग्रहता किया था और 6 वर्ष तक ग्यान प्राप्ति के पर्यास में वो लगे रहे बहुत सारे दार्शनिकों के पास गए विद्वानों के पास गए आचारें के पास गए उनसे अपनी शंकाओं का समधान चाहा कुछ समधान हुआ कुछ नहीं हुआ अंत्तो गत्वा उन्होंने स्वेन है कित अफ्प कर तपस्या करके साधना करके ग्यां प्राप्ति का लक्ष घड़रित किया ओर अरुवेल जिसको एद म Τपावं बुद्थ गया कहते हैं ना बुद्द गया नें बुद गया क्योंकि महाँ जो सी टुनियां में गया वहां उन्होंने सुजाता की खीर खाई एक दिन पहले उनन्चास को और खाने के बाद उन्होंने निरणिरण नदी पार की श्रोनिक ने उनको आठ पूले घास के छुट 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 बंडल दिये ताकि इसके उपर बैठ करके साधना कर सकेंगे बुद्वा गए उनको बिछाया और जी जग बिछाया उन्होंने एक दुरुड संकल्प लिया वज्द संकल्प लिया क्या कि चाए मेरी नसे सुख जाएं चाहे मेरा खूं सुख जाएं चाहे मैं हड्डियों का पंजरम मात्र रह जाओं मगर जब तक मैं बुद्धत नहीं करूंगा उस आसन पर बैठे बैठे रात्री में उनको बुद्धत पुलाब हुआ वो वज्द संकल्प लेकर बैठे थे इसलिए उस आसन को वज्रासन आज भी कहते हैं जिस पेल के नीचे बैठे थे वो एक मामूली सा पीपल का व्रिक्ष था बुद्ध को उसके न दुनिया के लिए पूजनी हो गया उसका नाम है बहुत इवरिक्ष हो गया भगवान बुद्ध में असी वर्ष का जीवन पाया भगवान बुद्ध ने असी वर्ष का जीवन पाया असी में वर्ष में अपने अंतिम वर्ष आवास में पैंतालिसमें वर्ष आवास में वो वैसाली से कुशी नगर की तरफ चले और कुशी नगर पहुँजने के पाश्याथ उन्होंने वैसाक पूर्णी मा के दिन अपनी जीवन की अंतिन सांस ली इसलिए वो दिन भी बुद्ध के जीवन का एक आविस मारनिये ख्षान था बुद्ध आंदोलन का एक विशिश दिन था जितना जीवन तो वर्णन भगवान बुद्ध के शरीर त्यागने का महापड़ने बान सुत्तु में मोजूद है ऐसा वर्णन दुनिया के इसी महापुरुष के अन्तिम दिनों का वर्णन दुर्लभ ये बुद्ध के जीवन की कुछ विशेश्टा है उनका जनम लुम्बनी वन में हुआ बैसाक पूर्णिमा का दिन था उनको उरुवेल में यानि के बोध गया में जिस स्थान पर आतकल महापोधी महाव्यार इस्थित है वहां उनको बुद्ध को लाव हुआ बैसाक पूर्णिमा के दिन और असी वश्ट की अवस्था में कुछी नगर में जिसे संस्कित में कुछी नगर कह लीजिए और पाली में कहेंगे तो कुछी नारा में उनों ने अपनी जीवन की अंतिम सांस ली उनका देहांत हुआ शरिरांत हुआ हम पाली भासा में बोधो की भासा में कहते हैं महापरिनिर्वान हुआ महापरिनिर्वान शब्ध गटनाएं तीहरी घटनाएं तीन परकार के महत वाली घटनाएं इस बैसाक पूर्णिमा को तिरिविद पावनी बना देती तीन परकार से पर अब हम देखेंगे कुछ लोग पूछ दे हैं वह यह कौन सी जैनती है जैनती बताना मुश्किल है क्योंकि कि बैसाक पूर्णिमा इसमें कोई शक्र ने मगर तीन अवस्था हैं और वह 80 साल का अंतार है उनमें एक है उनके जनम की जो 563 इसा पूर्व की है वह बनती है 2565 जैनती मापरिंग निर्वान की और उसमें से क्योंकि वह उल्टी चल रहे ने पूर्व इसा से पूर्व की उल 2585 हो जाती है उनके जनम की तिथी और ज्ञान प्राप्ति की हो जाती है 2520 तो ये तिथियां हैं उनकी इसके बाद हम ये देखेंगे कि इस करोना के माहौल में हम ये बुद्ध जैनती किस परकास से मनाएं अभी पिछले 14 अप्रेल के वाइट जब हमने डाली थी कि किस तरीकी से मनाएं हम बेटकर जैनती कि कोरोना लॉकडाउन के दोरान तो उस वक्त हमने एक बात कही थी और मुझे हमें खुशी है इस बात की कि वह बात आज सारे विद्ध्वानों ने कि उस बात को आगे बढ़ाने का अपने विद्वता के बलपत उस पक्ष को आगे बढ़ाया बात यह थी कि सरकार दुआरा कहा गया था सोशल डिस्टेंस बनाके रखें कि बहुत आपत्ती जमक्षब सोशल डिस्टेंस तो चुच्छा में तो सोशल डिस्टेंस रखा जाता है हमने कहा कि निशारीरिक दूरी फिजिकल डिस्टेंस और हमारे सारे विद्वानों ने एक मत से इस विचार को बल परदान किया आज हम आपको एक बात बता रहे हैं क कि जो लोकडाउन हुआ लगबग डेड़ महीने का यह भी फिल साबित हुआ विफल हुआ कारण क्यों कि आज ही की खबार है आज ही की खबार है वो कह रहे हैं दिल्ली के मुख्य मंत्री कह रहे हैं कि अब हम कोरोना संग जीएंगे यानि कोरोना का भी इंतजाम चलेगा और बगर लोकडाउन के हमारे दफ्तर भी खुलेंगे और सारे चीचे खुलेंगी यह काम तो डेड़ महीने पहले भी हो सकता था इस परबादी के आलम से पहले भी हो सकता था मगर नहीं हुआ कोई बात नहीं मगर हम इस लॉकडाउन के दोरां बुद्ध जैनती किस रूप में मनाएंगे इस पर हम कुछ चर्चा करें हम से पहले पुझे बंते चंदिवाजी ने कुछ गाइडलाइन्स बताई हैं और वो सारी गाइडलाइन्स किसी व्यक्ति ने भी उसमें संद्व व्यक्त नहीं किया है वो गाइडलाइन्स इस परकार हैं कि कि तीन माई को सरकारी गोशना के हिसाब से लोगडाउन समाप्त हो गया वो कहने की बात है मगर अभी लोगडाउन पूंदता समाप्त हुआ नहीं है हां उसके कमर जरूर टूटी है और साथ तारीक को भी लोगडाउन पूरे तरीके से हटेगा नहीं कुछ न कुछ मोजूदगी रहेगी हम सावधानी के तोर पर अपने बुद्वियारों में जो एक सामुई आयोजन करते थे सामाजी का आयोजन करते थे धार्मे का आयोजन करते थे और सब लोग तिकठे होते थे और अपने महापुरुष की जैनती मनाते थे हम इस साथ तारिक को जो बुद्व पूर्णी मा पड़ रहे है उसको ऐसा नहीं करेंगे फिर कैसा करेंगे फिर ऐसा ही करेंगे जैसा कि हमने समराठ अशोक की जैनती पर बाबसाइब डार्क्रम बेटकर की जैनती पर महमना जोतिवा के माध्यम से जो जैन्ती मनाई थी उसी तरीके से बुद्ध की भी जैन्ती मनाएंगे यह हमारा नेर्ण है और उसको कैसे मनाएंगे सबसे पहले आप यह समझ रहे हैं कि इसमें जो आप खर्च करने जा रहे थे वो खर्च जो बचेगा आपको उसको जरूरत मंद लोगों की मदद के लिए इस्तमाल करें भूके लोगों के लिए साधनीन लोगों के लिए जिनको आपकी मदद की जरूरत है उसे आप जरूर करेंगे तो इस बुद्ध पूर्णिमा का अर्थ बहुत अधिक बढ़ जाएगा अपने घरों पर बुद्ध विहारों पर तथा महापुर्षों से संबंदित एत्यास इस्तनों की सफाय करें साज सज्जा करें सजावट करें क्योंकि यह हमारे सांस्कृतिक प्रतीक हैं यहीं से कोई आंदुलन चलता है हमारा आंदुलन भी जो जनकल्यान का आंदुलन है यहीं से चल रहा है सुच साफ सुत्रे कपड़े मगर अगर संभव हो सके तो तो बहुत दिन हो गए कहते कहत स्वेट वस्र शुब्र वस्र धारन करें तीन शब्दों आते हैं वाइड शुब्र स्वच कपड़े धारन करें और अपने इस बुद्ध पूनिमा के कारकरम में समलित होएं एक चीज और अपने सुबह चार बज़े से पहले पहले जिसको कुछ खाना खा लें उसके बाद में आप बारा बज़े से पहले पहले खाएंगे बारा बज़े के बाद कुछ ठोस भोजन नहीं ले पाएंगे ये उपोसत धर्म की मरियादा है बिकू तो रोजी उपोसत रखते हैं बगार उपासक लोग मेरे जैसे सामान में लोग उस दिन उपासक उपासे का बाल बच्चे सभी उपोसत धर्म का पालन करेंगे यानि के बारा बज़े से पहले पहले भोजन करेंगे और बारा बज़े के बाद भोजन नहीं करेंगे आगे जाके चार-पांच बजे के मद्धे आप पानी वगरा पी सकते हैं, शर्बत वगरा पी सकते हैं, कोई ठोस चीज नहीं खा सकते हैं, ये उपोस्त धर्म की मर्यादा है, वो कर सकते हैं, आप अपने भगवान तथागत सम्थ संब्ध की परतीमा, उनका चित्र, उनके सा खामने आप माना चड़ा सकते। आप एक चीज साबित हो चुकी है, दूपअछ बत्त, इस्तमाल नहीं करनाई, अगर बत्त, इस्तमाल नहीं करनाई और मोमबत्ती और दीपक इस्तमाल lubणाना है, exactement, अगर उसमें भी एक चीज़ का ध्यान रखें, कि मोमबत्ती लंगी हो को नहीं चाहिए सफेद मौमबत्ती इस्तमाल करें को जो रंग होता है मौमबत्ती में वह भी स्वास्त के अनुकूल नहीं है और यह जो आपके दोबत्ती अगरबत्ती में जो घी डालना चाहिए घी की जगा आजकल गाड़ियों का इंजन बेकार वाला जो तेल होता है पुझा पेद मौमबत्ती और दीपक जला करके आप अच्छे सजावट करके अपना कारकरम चलाएं पुष्प हार और पुष्प अर्पित करें पूजा जो शब्द अर्थ है उसका यही है किसी के सब्मान में पुष्प अर्पित करना उसका वास्विक अर्थ यही है अग है नीला पीला लाल सफेद नारंगी पांच रंग होगे ने चटे रंग में यह पांचों रंग मिक्स होते हैं तो यह शड़ रश्मी ध्वज है धम ध्वज है अपने घर पर नया जंडा लगाएं और आज पर उसके लोगों को पता चले कि हाँ इनके घर में कुछ आज वि है किसी विद्वान भिकु से शी लवान भिकु कुछ और यदि वख्कु उपलब्द नहीं है तो स्में भीं अपने घर के मुखिया या अपने घर की माता źी के नेतरित में यह बड की नेतरित में जो भी महिला हो पुरुषो उसके नेतरित में तिरी शर्ण पंच शील जरूर गिरहन करें तिरी रत्र गिरहन करें और उसके अलावा आना पान सती का कारकर्म जरूर करें विपसना आना पान सती सांस को लेकर सांस छोड़ना और सांस लेना इसको आना पान सती कहते हैं सती इस्मृति को कहते ह कि और कि अंद्यान सादना करें अभ्यास करें परिक्त पाथ का परित्रन पार्ठ को पाली में युद्ध तक पार के इसको्त आजिव का संग करें और व्यूर्चा लेए और यह जो उपोसत होता है तो आठ सीलों का पालन करना होता है पांच सिल्का पालन सामान ने इस्थित्री में प्रत्यक उपासवक उपासिका को करना होता है कि जो भिक्वों के 227 शीले उसमें वो शामिल है मगर उपासवक उपासिकाओं को उपोसत के दिन आठ शीलों को ग्रहन करना है तो उनको आप ग्रहन करेंगे आज विशिश अवसर है और हमारे पास सुविधाएं भी है आन लाइन, हम धरमपरचार की बाते करें घर में रहकर बच्चों को धरम का पर्वचन करें उन्हें पुष्टाप पढ़ने के लिए या पुष्टाप पढ़कर सुनाने के लिए प्रेजित करें इस से महुल बहुत धमपरचार के अनुकूल बनेगा घर में रहेकर आप स्वादिष्ट बोजन बनाएं कुछ जल्दी खराब ना होने वाले बोजन पहले से बनाने कुछ बोजन मिठा अन बोजन मिठान से मिठान बनाएं याने कि मिठाए बनी है शब्द जो मिठान बना है ना मिठान से बना है कि वो बनाएं खुब आनन दोट सव कुब बिल करके एक साथ बैठ करके खाएं अलग लग खाने से परिवार नहीं बनता एक साथ मिलकर खाएंगे आपस में प्रहम बढ़ेगा आपस में एक दूसरे को समझने का अवसर मिलेग आपसी वहवारों का एक दूसरे से में बैठने का अवसर मिलेगा इसलिए सब सामुए भोजन परिवार के साथ बैठ करके अच्छे अच्छे भोजन खाने को मिलेंगे और अपने धर्म गुरुओं को अपने बुजर्गों को उनको दान देने का अवसर मिलेगा और याद रखना आज के दिन अपनी बेहन बेटियों को संबान संबान का मतलब उनको दान वस्त्र का दान आभूशन का दान धन का दान उनकी उप्योगी उनके जीवन उप्योगी चीज़ों का दान बहुत बढ़ा दान है विक्कूओं को दान करेंगे मगर बेहन बेटियों को जो आपके बेहन हैं बेटी हैं बुआ हैं बुजर्गों के अलावा उनको विद्धान करना चाहिए यदि आप आजा नहीं सकते उनके पास इस वातावरण में तो आप वो पैसा जो उनके काम आ सकता ओनलाइन उनके अकाउंट में डाल दीजी तो यह एक बुद्ध पूर्णिमा के अवसर पर एक मंगल कार्य हो जाएगा बेहन बेटियों को उपार देने से धर्म की मर्यादा बढ़ती है क्योंकि बेहन बेटियों का मैत्तु जिस वो धर्म के अलावा जो बाद में आया सबसे पहले वो धर्म में आया उसकी बहुत सारी क रखाए उनका जहां कहने का समय नहीं है और शाम जब हो जाए आज कल साथ बज़े तक तो रोशनी रहती है तो आठ बज़े की समय अपने अपने घरों के आंगल में अपने द्वार पर में छट पर को नहीं कहूंगा क्योंकि जब वो कहते हैं न वे छट पर चड़कर के ताली बजाना वे बड़े दुख की बात है कि आधे से ज़्यादा भारत के पास छट नहीं है उनके पास सरधकने के अनुकूल बसेरा नहीं है उनके पास गैलरी नहीं है उनके पास एक छोटे से कमर में दस दस लोग सोते हैं तो अपने जिनके पास छट है वो छट पर चड़े जिनके पास गैलरी है वो गैलरी में आके करें जिनके पास कुछ नहीं है तो वो अपने घर के आंग में दीपक मुम्बत्या सजाकर की जलाएं और रात में आठ बजे ये काम करना है आठ बजे जब तरफ से जो आवाज आ रही है वह हाथ बज़ी के आ रही है आठ जो है आाच्टा नगी मार्ग का प्रतीक है और आठ बज़े अंध्य हो जाएगा दिपक तो अंध्यरे में जलता है ना दिन में दी पक जला पर आफ बजे सब एकी समय पर जिसे 14 अपरेल को आपने देखा ना पुरा हरियान पूरा उत्तार परदियी चाहे बेरठ्ट पर आपका घाज बादत त्क कारिक यह आय shutdown प्रो आफ व्य पहली आपका बनारे सूद बिक्कों को जरूर दान दें ये दान पार्मिता का सबसे बड़े व्यक्ति को ही संसार में पैदा हुआ नहीं और बड़े व्यक्ति को ही तथागत कहते हैं महान व्यक्ति को ही बुद्ध कहते हैं महान व्यक्ति को ही भगवा कहते हैं भगवान कहते हैं enlightened one कहते हैं blessed one कहते हैं तो इसलिए आप सबसे निवेदन हैं कि आप को एक गोरो प्राप्त है कि आप एक ऐसे महापुरुष्ट की अनुवियाहियं जिसकी विचार धाराने खून की एक बूंद बहाय बगर सारी दुनिया को अपने रंगों में रंग दिया ये बुद्ध की अपने घरों के वातावरण को बुद्धमय बनाते हुए बगैर कि इस कोरोना कर्फियू का उलंगन किये बगैर अपने घरों में रहके अगर उस दिन कर्फियू खुल भी जाता है तो भी हम उस दिन अपने घर में रहके सो शारिरिक डिस्टेंस शारिरिक दूरी बनाकर मास्क लगाकर भिड़के ना बैठें थोड़े दूर दूर बैठें और जो पकवान बनाएं ऐसे मद बना ले ना कि बहुत भारी हो और आप बिमार हो जाए ना बिमार होने वारा भोजन नहीं खाना है सुपाट्चे भोजन खा सतानी है यह थोड़ी खाएं खीर खाएं किर हमारे बुद्ध की पहचान है बुद्ध को बुद्धतुलाब मिला था खीर खा के मिला था इसलिए उसका विश्वी शित्तान हैं इन्यों के साथ मेरे मार्ग दाता भिक्वों को मैं नमन करता हूं मैं अपने जितने भी शुब्चिंतक हैं जो बार-बार टेलीफोन करकर के हमें इस परकार के वीडियो बनाने के लिए प्रेडित करते हैं मजबूर करते हैं मैं उन सब के पिर्टी भी नतमस्तक हूं उनको भी अपने हिर्दे के निम्तम तल से नमो बहुजन समाज से जोड़ी हर खबर जानने के लिए सबस्काइब करें दशोद्र और बेल आइकन दबाना ना भूलें